vidisha जिले के ग्यारसपुर में एक युवक की हत्या कर लाश को खेत में फेंक दिया। मृतक 22 वर्षीय दुर्गेश साहू कल शाम 7 बजे से गायब था। मृतक विदिशा का निवासी बताया जा रहा है। थाना ग्यारसपुर क्षेत्र के अटारी खेजरा का पूरा मामला है। मृतक के बड़े भाई गौरी शंकर साहू ने बताया कि कल रात 7 बजे से घर से लापता था। मृतक पुताई का कार्यकर्ता था। मौके पर विदिशा एसपी विनायक वर्मा और एडिशनल एसपी संजय साहू, डीएसपी भी पहुंचे। एसपी ने कहा कि प्रथम दृष्टिता 302 का ही मामला सामने आ रहा है। थाना प्रभारी इसकी निशाक्त कर रहे हैं। जल्द ही इस मर्डर केस का खुलासा करेंगे। परिवारजनों से पूछताछ जारी है। मौके पर एसएफएल टीम सहित ग्यारसपुर थाने का स्टाफ रहा मौजूद। लाश की निशाक्त कर लाश को ग्यारसपुर सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया गया। विदिशा से आशीष सहले की रिपोर्ट।
आज 8 जून के दिन जिला विदिशा के ग्यारसपुर थाने में अटारी खेजड़ो चौकी है, वहाँ से दिघोरा गांव की तरफ जो रास्ता जाता है उसके पास के खेत में एक शव मिला है। शव से स्पष्ट हो रहा है कि डेफिनेटली धारा 302 यानी मर्डर का मामला कायम होगा। जो प्रथम दृष्टया बॉडी के ऊपर चोट है, स्पष्ट है कि मर्डर हुआ है। बॉडी वैसे तो अनआइडेंटिफाइड थी, बट अभी हाल में इसकी पहचान कर ली गई है और मृतक का नाम दुर्गेश साहू सामने आ रहा है, जो 22 साल का था। अन्य विवेचना में अभी थाना प्रभारी महेंद्र शाह लगे हुए हैं और हमें पूरी उम्मीद है कि जल्द से जल्द मामला खुलासा हम करेंगे।
सर, परिवारजनों ने किसी के ऊपर आरोप है शक जताए।
परिवारजनों का अभी दोपहर के 2 बजे ही बॉडी मिली है और परिवार से हमारा संपर्क हो गया है। उससे कुछ जो आसपास के मिलने जुलने वाले हैं उनके बारे में उन्होंने बताया है, तो अभी पूछताछ शुरू की जाएगी और अभी डिटेल स्टेटमेंट परिवार का होना शेष है, वो होते ही और कार्रवाई की जाएगी।
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news। हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।